गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हमारा आज का टॉपिक है energy stored in charged capacitor. जब आप किसी कैपेसिटर को चार्ज करते हैं तो उसमें कितनी एनर्जी स्टोर होती है। मान लेते हैं हमारे पास एक कैपेसिटर की दो प्लेट्स हैं और इस कैपेसिटर की कैपेसिटी जो है वो सी है। इनिशियली इनमें कोई चार्ज नहीं दिया गया है और मैं इसको बैटरी से कनेक्ट कर देता हूं। तो जैसे ही इस प्लेट को मैं बैटरी से कनेक्ट करता हूं, मान लीजिए कोई बैटरी है हमारे पास, उससे मैंने इसको कनेक्ट किया तो इस प्लेट के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आने शुरू हो जाएगा। जैसे पॉजिटिव चार्ज यहां पे आएगा तो आपको पता है ऑटोमेटिकली यहां पे नेगेटिव चार्ज इंड्यूस होता है। तो जैसे इसको पॉजिटिव चार्ज बढ़ाते चले जाएंगे तो इन दोनों प्लेट के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो भी बढ़ता चला जाएगा। ये हमने पढ़ा था कि जब चार्ज सप्लाई करते हो तो वोल्टेज बढ़ चेंज होती है, यानी charge is directly proportional to potential. जितना चार्ज दोगे उतना पोटेंशियल बढ़ता जाएगा। तो इस बैटरी से जैसे चार्ज सप्लाई करते जाओगे इस प्लेट को तो इन दोनों प्लेट के बीच में पोटेंशियल भी चेंज होता जाएगा। मान लीजिए अगर शुरू में इसके ऊपर हमने इसको चार्ज दे दिया क्यू और उस टाइम पे यहाँ पे वोल्टेज थी वी, किसी टाइम पे मान लेते हैं कि इस प्लेट के ऊपर चार्ज क्यू है, उस वजह से इन दोनों प्लेट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस वी है और सी जो है that is a capacity of the capacitor. तो फॉर्मूला बोलता है Q is equal to C V, proportionality हटा दीजिए सी वी, ये हमारा फॉर्मूला बनता है। अब एनर्जी स्टोर कब होती है? एनर्जी स्टोर तब होती है जब हमें वर्क डन करना पड़ता है। तो ये जो बैटरी है जो इसको चार्ज सप्लाई कर रही है उसको काम करना पड़ता है। क्यों करना पड़ता है इसको आइए समझते हैं कि शुरू में जब ये positive terminal of the battery इस ए प्लेट के साथ जोड़ा था तो यहां से पॉजिटिव चार्ज गया इस प्लेट पे, क्योंकि इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं था, ये चार्ज चला गया। लेकिन जब दूसरा पॉजिटिव चार्ज जाएगा तो ये जो पहले से पॉजिटिव चार्ज यहां बैठा है पॉजिटिव पॉजिटिव को रिपेल करेगा, तो इस बैटरी को उस चार्ज को फिर से सप्लाई करने के लिए, पॉजिटिव चार्ज को भेजने के लिए मुश्किल आएगी, क्योंकि ये पॉजिटिव चार्ज उसको रिपेल कर रहा है। तो बैटरी को काम करना पड़ेगा, जोर लगाना पड़ेगा, धक्का लगाना पड़ेगा ताकि ये पॉजिटिव चार्ज भी यहाँ पे आ जाए इस प्लेट के ऊपर। तो इसका मतलब है कि इनिशियली तो चार्ज चला गया, एक पॉजिटिव चार्ज चला गया, पर जब दूसरा पॉजिटिव चार्ज जाएगा तो पहले वाला उसको रिपेल करेगा, इसलिए बैटरी को ज्यादा काम करना पड़ेगा। So more and more work has to be done by the battery in delivering the same amount of charge to the capacitor due to continuously increasing potential difference across its plates. The work done in charging a capacitor is stored in the capacitor in the form of electric energy. ये जो वर्क डन किया गया बैटरी के द्वारा to store the charge in the capacitor, वो उसमें स्टोर हो जाएगा in the form of electric energy. जो काम किया वो उसमें स्टोर हो जाएगा as a electric potential energy. तो आइए अब निकालते हैं कि जब हमने इसको क्यू चार्ज दिया और जब पोटेंशियल डिफरेंस वी पैदा हो गया तो इसमें कितनी एनर्जी स्टोर हो गई। Physics में हम हमेशा ऐसा नहीं करते हैं कि क्यू चार्ज दिया तो कुल कितना पोटेंशियल, कितना पोटेंशियल एनर्जी इसमें स्टोर हुई। हम पहले इसमें थोड़ा सा चार्ज सप्लाई करते हैं। तो सपोज कर रहे हैं कि ये जो बैटरी है, बैटरी जो इसके साथ अटैच की हुई है, तो इस पे हमने चार्ज सप्लाई कर दिया क्यू।
उसके बाद इस बैटरी ने एक और छोटा सा चार्ज भेजा डी क्यू इस प्लेट पे, तो दूसरा ये जो पॉजिटिव चार्ज था पहले से मौजूद था वो इसको धक्का दे रहा था, पर बैटरी ने काम किया और इस चार्ज को भी यहाँ पे सप्लाई कर दिया। तो बैटरी को कुल, कुल कितना काम करना पड़ा, तो वर्क डन आप यहाँ पे निकालोगे तो फार्मूला फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट नहीं लगाएँगे, क्योंकि वो जो वर्क डन का फार्मूला था फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट वो लगता है मैकेनिक्स में। जब आप ये इलेक्ट्रिसिटी के बारे में, करंट इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में स्टडी करते हैं तो वहाँ पे वर्क डन का फार्मूला अलग से होगा। वो क्या होगा, देखिए आपको पता है कि वोल्टेज होता है work done per unit charge. तो यहाँ से वर्क डन का फार्मूला क्या बना, work done is equal to potential into charge. तो यहाँ पे वर्क डन का फार्मूला ये लगेगा, वोल्टेज इंटू चार्ज। तो डी क्यू स्मॉल चार्ज को यहाँ पे सप्लाई करने के लिए कितना काम करना पड़ा, तो स्मॉल चार्ज है तो स्मॉल वर्क डन करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे लिखेंगे स्मॉल वर्क डन, तो लिखेंगे D W is equal to voltage V थी, वी रख दिया, कितना चार्ज सप्लाई किया डी क्यू, तो small work done is equal to this. अब यहाँ पे वी की वैल्यू निकालेंगे, भरेंगे, वी की वैल्यू क्या होगी, तो ये जो इक्वेशन थी हमारे पास Q equal to C V, यहाँ से वी निकाल लीजिए, वी आएगा Q upon C, इसको यहाँ भर दीजिए तो वर्क डन आपके पास आ गया Q upon C into dQ. So this is the small work done by the battery to supply the small amount of charge dQ to the plate A. Now the total work done by the battery to charge the capacitor from 0 to Q. शुरू में कोई चार्ज नहीं था, जीरो से लेके क्यू चार्ज तक सप्लाई करने में बैटरी को कुल कितना काम करना पड़ा, तो आप इस इक्वेशन को इंटीग्रेट करेंगे। तो आप यहाँ पे लिखेंगे integration D W integration Q upon C D Q. ध्यान रखें यहाँ पे लिखेंगे जीरो से लेके क्यू, इधर नहीं लिखेंगे, इधर वर्क डन का इंटीग्रेशन है, चार्ज इस साइड है तो यहाँ पे चार्ज की इंटीग्रेशन लिखेंगे। डी इससे कैंसिल हो जाएगा, आपके पास आएगा total work done W is equal to, यहाँ सी जो है कांस्टेंट है बाहर निकाल लीजिए तो वन ओवर सी बाहर आ गया, हमारे पास बचा जीरो से लेके क्यू इंटीग्रेशन और साथ में क्या बचा यहाँ पे Q into D Q which is equal to one by C Q D Q का इंटीग्रेशन आपके पास होता है क्यू स्क्वेयर अपॉन टू और ये लिमिट है जीरो से क्यू, ये यहाँ पे लिख दी जीरो से क्यू। तो हमारे पास अब क्या आया, अब हमारे पास आया work done is equal to one by C और यहाँ पे एक बार क्यू भर दीजिए तो रकम आएगा, क्यू की जगह क्यू लिखना है तो क्यू स्क्वेयर अपॉन टू, एक बार फिर, फिर माइनस लगाइए, फिर जीरो भरिए, जीरो का स्क्वायर जीरो, जीरो बटा दो जीरो। तो हमारे पास इक्वेशन क्या बनती है, क्यू स्क्वायर बाहर आ गया तो लिखेंगे क्यू स्क्वायर और two into C two C. तो ये जो वर्क डन किया आपने, ये वर्क डन स्टोर हो जाएगा कैपेसिटर में एज ए पोटेंशियल एनर्जी। तो हम क्या करेंगे, ये जो W लिखा है इसको हम एनर्जी के बराबर लिखेंगे। तो Physics में एनर्जी का सिंबल होता है U, तो this is U is the potential energy which is equal to Q square upon two C.
This is equal to U is equal to Q square upon two C. यहां पे एक और चीज नोट करें कि ये तो एक फार्मूला है, इसी फार्मूले को थोड़ा और ज्यादा चेंज करके इनको अलग-अलग तरीके से लिख सकते हैं। इसी फार्मूले में U is equal to, answer ये काफी है यहां तक, पर उससे आगे एक्सप्लेन कर रहा हूं मैं। Q लिखा है CV, तो यहां पे Q की जगह CV भर दीजिए तो आपके पास बनेगा C square V square upon two C. C से C कट गया तो आपके पास आया one by two C V square. तो ये दूसरी इक्वेशन बन गई पोटेंशियल एनर्जी की। तीसरी इक्वेशन और बन जाएगी, हमारे पास लिखा था one by two C V square, यहां से C की वैल्यू क्या निकलेगी, Q अपॉन V, V को नीचे ले जाओ तो Q अपॉन V, तो C की जगह लिख दो Q upon V into V का स्क्वायर, V से V कट गया तो हमारे पास U किसके बराबर आ गया one by two Q into V। तो this is the potential energy. तो हमारे पास दो और ये तीन, इस तरह के तीन फॉर्मूले बन जाते हैं energy stored in the capacitor. तीन फॉर्मूलों का लिखने का औचित्य ये है कि अगर आपको कभी दिया हो कि इतना चार्ज है और इतनी कैपेसिटी है कैपेसिटर की तो पोटेंशियल एनर्जी निकालो, तो दिस इज द फार्मूला। अगर दिया हो कैपेसिटी और पोटेंशियल दिया हो तो ये फार्मूला, अगर दिया हो चार्ज और पोटेंशियल तो ये वाला फार्मूला। तो हमें सिर्फ एक फार्मूला याद रखना है, तो आप जो आसान आपको लगे, अगर डिराइव कर, करते हैं तो ये फार्मूला डिराइव करके आ जाएगा, यहां से सब बन जाएगा। और वैसे आपने फार्मूला याद रखना है तो इसी को याद रखिए। जैसे आप काइनेटिक एनर्जी का रखते हो हाफ एम वी स्क्वायर, तो यहाँ पे लिखेंगे हाफ सी वी स्क्वायर, तो half C V square is the energy stored in the capacitor. यहाँ पे सी की जगह फिर यहाँ से वैल्यू भरते चलो आप, तो ये तीनों फार्मूले आपके बन जाएंगे। तो this is the energy stored in the charge capacitor. Next हमारा टॉपिक है Grouping of capacitors. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके ऊपर बहुत सारे न्यूमेरिकल्स भी आते हैं, तो पहले इनको बड़े आराम से समझिएगा। Grouping of capacitors क्या होता है कि हमें जो capacitors हैं वो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में हमें बहुत सारे capacitors की जरूरत पड़ती है और उनको लगाने की जरूरत पड़ती है। तो कई बार हम उनको दो तरीके से लगाते हैं, या तो सीरीज में लगाएंगे या उनको पैरेलल में लगाएंगे। सीरीज और पैरेलल में लगाने का मतलब क्या है, क्योंकि कई बार आपके पास जो कैपेसिटर मौजूद है वो कम कैपेसिटी का है और मुझे वहां पे ज्यादा कैपेसिटी का चाहिए, तो मैं उसको या तो सीरीज में लगाऊंगा या मैं पैरेलल में लगाऊंगा। अब यहाँ पे हम समझेंगे कि अगर जब हम capacitors को सीरीज में लगाते हैं तो क्या टोटल कैपेसिटी बढ़ती है या घटती है, या जब capacitors को पैरेलल में लगाते हैं तब उनकी कैपेसिटी पे क्या फर्क पड़ता है, बढ़ती है या घटती है। तो सबसे पहले यहाँ देखें कि सीरीज में क्या होता है। तो Grouping of capacitors में सबसे पहले हम बोल रहे हैं capacitors in series. तो कैपेसिटर इन सीरीज में Capacitors in series में आप इस तरह से लगाते हैं, मान लीजिए हमारे पास तीन कैपेसिटर हैं, कैपेसिटर एक ये, एक ये और एक ये। इस कैपेसिटर की कैपेसिटी C1 है, इसकी कैपेसिटी C2 है, इसकी कैपेसिटी C3 है। सबकी कैपेसिटी अलग अलग है चार्ज होने की। इसकी एक प्लेट A, इसकी प्लेट B, इसकी प्लेट C, ये D, ये E और F। और हमने क्या किया है, आ, ये जो कैपेसिटर की B plate थी दूसरे कैपेसिटर की इस C plate के साथ इसको जोड़ दिया है। उसी तरह से इसकी ये वाली प्लेट को इस कैपेसिटर के साथ जोड़ दिया है। अब हम इनको बैटरी से जोड़ते हैं। तो जब मैंने पहले वाले कैपेसिटर की इस प्लेट ए प्लेट को मैंने बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ा और नेगेटिव टर्मिनल को मैंने जोड़ दिया सी थ्री, थर्ड जो कैपेसिटर था उसकी एफ प्लेट से जोड़ दिया। अब होगा क्या कि जब यहाँ से इसकी इसकी कैपेसिटी अलग है C1, अपनी कैपेसिटी के हिसाब से जब यहाँ से ये पॉजिटिव चार्ज जाएगा तो इस प्लेट के ऊपर जाएगा, तो इस प्लेट के ऊपर ये पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो मान लीजिए इसके ऊपर चार्ज आ गया प्लस क्यू, ध्यान देते चलिए, इसके ऊपर चार्ज आ गया टोटल प्लस क्यू। तो पॉजिटिव चार्ज की वजह से बी प्लेट के लेफ्ट साइड बी प्लेट पे क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज इंड्यूस हो जाएगा। कितना, जितना यहाँ पॉजिटिव चार्ज है। तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली चार्ज आ जाएगा माइनस क्यू। और ये क्योंकि ये वाली प्लेट जो है इस प्लेट के साथ जुड़ी हुई है तो जाहिर सी बात है कि नेगेटिव चार्ज यहाँ से ले लेगा इधर और ये नेगेटिव चार्ज आ जाएगा माइनस क्यू। जब यहाँ से नेगेटिव चार्ज चला गया तो यहाँ पे क्या रह जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। तो यहाँ पे कितना रहेगा, प्लस क्यू। क्यों? क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आ गया तो उतना चार्ज यहाँ पॉजिटिव बच जाएगा। अब ये पॉजिटिव चार्ज की वजह से सेकंड जो आपका कैपेसिटर था उसकी डी प्लेट जो है, ये डी प्लेट जो है, इस पे नेगेटिव चार्ज इंड्यूस हो जाएगा। सेम जितना यहाँ पे पॉजिटिव है उतना यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा माइनस क्यू। और ये माइनस क्यू चार्ज जो यहाँ पे इंड्यूस हुआ वो इसके साथ जुड़ा हुआ है, तो यानी इसने यहाँ से नेगेटिव चार्ज खींच लिया है, तो यहाँ पे फिर से क्या पैदा हो जाएगा, प्लस क्यू। और इस प्लस क्यू की वजह से लास्ट वाली जो प्लेट है आपकी, यहाँ पे फिर से आपके पास चार्ज इंड्यूस हो जाएगा नेगेटिव, उसको बोलेंगे माइनस क्यू। तो आपने एक चीज नोट की कि जैसे ही बैटरी को मैंने capacitors के साथ जोड़ा, पहले कैपेसिटर की ए प्लेट के साथ जोड़ा और नेगेटिव टर्मिनल जो था बैटरी का वो मैंने थर्ड कैपेसिटर की एफ प्लेट के साथ जोड़ा, तो मैंने क्या नोट किया कि यहाँ पे जितना चार्ज इंड्यूस हुआ पॉजिटिव चार्ज, उतना यहाँ पे, जितना यहाँ पॉजिटिव चार्ज आया उतना यहाँ पे इंड्यूस हुआ नेगेटिव चार्ज, उतना यहाँ पे पॉजिटिव, उतना यहाँ पे नेगेटिव, उतना यहाँ पे पॉजिटिव, उतना यहाँ पे नेगेटिव। यानी कि जितना चार्ज पहले वाले के पास आया, मान लीजिए यहाँ पे आया प्लस फाइव माइक्रोकूलम, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली माइनस फाइव माइक्रोकूलम हो जाएगा, यहाँ प्लस फाइव माइक्रोकूलम हो जाएगा, इधर भी माइनस फाइव माइक्रोकूलम हो जाएगा। सब में सेम चार्ज आ रहा है। तो जितना चार्ज यहाँ आएगा उतना यहाँ आएगा। भाई यहाँ पॉजिटिव या नेगेटिव, ये पॉजिटिव नेगेटिव। तो मैंने ये नोट किया कि जब हम कैपेसिटर को सीरीज में लगाते हैं तो जितना चार्ज एक प्लेट के ऊपर आता है उतना ही चार्ज बाकी capacitors के ऊपर आता है, सबके ऊपर सेम चार्ज आता है।
लेकिन ये जो वोल्टेज की बात है, वोल्टेज यहाँ पे कितनी थी, V volt, तो यहाँ पे कितनी वोल्ट होगी, तो यहाँ पे V volt नहीं होती। अगर मान लीजिए ये पॉजिटिव टर्मिनल इसके साथ जुड़ा था, ये नेगेटिव टर्मिनल की तार जो है ये यहाँ ना जुड़ के ये डायरेक्ट इसके साथ जुड़ती, तो जितनी वोल्टेज यहाँ थी उतनी वोल्टेज इन दोनों कैपेसिटर की प्लेट्स के बीच में होनी थी, उतना पोटेंशियल डिफरेंस होना था। लेकिन यहाँ पोटेंशियल डिफरेंस से बराबर नहीं होगा, क्यों? क्योंकि पॉजिटिव टर्मिनल तो यहाँ जुड़ा है पर नेगेटिव टर्मिनल यहाँ नहीं जुड़ा है, बल्कि नेगेटिव टर्मिनल इस प्लेट के साथ जुड़ा हुआ है। इसका मतलब अब इनकी पोटेंशियल सबका अलग अलग होगा। क्यों? क्योंकि हमारे पास फार्मूला था Q is equal to C V, तो पोटेंशियल का फार्मूला है Q upon C, यानी पोटेंशियल डिपेंड करता है कैपेसिटी के ऊपर। सबकी कैपेसिटी अलग अलग है तो सबका पोटेंशियल भी अलग अलग होगा। तो मान लेते हैं कि ये जो पहला कैपेसिटर है इसका पोटेंशियल V1 है, दूसरे के ऊपर पोटेंशियल V2 है और तीसरे के ऊपर पोटेंशियल V3 है। देखिए चार्ज सबके ऊपर सेम है, चार्ज सबके ऊपर सेम है, लेकिन वोल्टेज सबकी अलग अलग है। क्यों? क्योंकि सबकी कैपेसिटी अलग अलग है। सबकी कैपेसिटी, जिसकी कैपेसिटी ज्यादा होगी उसका पोटेंशियल कम, जिसकी कैपेसिटी कम उसका पोटेंशियल ज्यादा। तो इसका हिसाब से कैपेसिटी सबकी अलग अलग है तो पोटेंशियल सबका क्या होगा, अलग अलग होगा। लेकिन ये टोटल पोटेंशियल जो है वो इसके बराबर होगा। अगर बैटरी अगर मान लीजिए 220 वोल्ट की है तो यहाँ पे टोटल वोल्टेज जो है, ये जो पोटेंशियल डिफरेंस है, इसका सम भी 220 होना चाहिए। तो यहाँ से पता चलता है कि total potential V is equal to, जितना आपने पोटेंशियल अप्लाई किया that should be equal to V1 plus V2 plus V3, इसके बराबर होगा। और हमारे पास फॉर्मूला ये है V is equal to Q upon C। तो इसी फॉर्मूले का इस्तेमाल करते हुए यहां पे देखें V is equal to Q upon C, तो V1 कितना होगा, V1 होगा, यहां पे देखें V1 की जगह चार्ज कितना है Q, same है चार्ज Q, और कैपेसिटी कितनी है C1, तो हम लिखेंगे Q upon C1। तो V1 की जगह लिख सकते हैं Q upon C1। V2 कितना लिखेंगे V2, तो V2 लिखेंगे चार्ज कितना है Q और कैपेसिटी कितनी C2, तो आप लिखेंगे Q upon C2। उसी तरह से V3 के लिए लिखेंगे Q C upon three. अब मान लेते हैं कि हमारे पास टोटल वोल्टेज कितनी अप्लाई की थी V, टोटल चार्ज इस कैपेसिटर, तीनों कैपेसिटर के ऊपर टोटल चार्ज कितना था मान लीजिए Q, और total capacity C1 C2 C3 total capacity मान लीजिए कितनी है C, तो फार्मूला बनेगा Q is equal to C V, और यहां से V आएगा Q upon C, तो V की जगह हम लिख सकते हैं Q upon C। अगर टोटल सभी कैपेसिटर की टोटल कैपेसिटी C होती और टोटल चार्ज Q होता और टोटल वोल्टेज V होती, तो हमने ये formula V equal to Q C, तो ऐसे लिख देना था यहाँ पे। यहां से Q common निकलेगा, उसको निकाल लीजिए, तो Q upon C is equal to Q common निकाल दिया, हमारे पास बचा one over C one plus one over C two plus one over C three. यहां से Q से Q cancel हो गया, तो हमारे पास क्या आया one over C is equal to one over C one plus one over, sorry ये one over C two plus one over C three. तो ये जो हमारे पास आया ये क्या आया, this is the total capacity.
अगर सीरीज में अगर आप कैपेसिटर को जोड़ते हैं तो उनकी टोटल कैपेसिटी कैसे निकालते हैं? प्लस नहीं करते, C one plus C two plus C three नहीं करते, बल्कि करते हैं one over C one plus one over C two plus one over C three. तो ये क्या है? ये कैपेसिटी है इंडिविजुअल सभी कैपेसिटर की। What is C? This is the total capacity, total resultant capacity, total series में जाओ कि आपको इसको ऐसे एस, एस भी लिख सकते हो सीरीज में टोटल कैपेसिटी। तो इसका जो डेफिनेशन बना वो बनेगा द रेसिप्रोकल, एक बटा जो लिखते हैं उसको लिखते बोलते हैं reciprocal, one over C S. तो आप बोलेंगे the reciprocal of the resultant capacitance of the series combination of the number of capacitors is equal to the sum of, sum of किसका, the reciprocals of the capacitance of the individual capacitor. Total जो आपकी कैपेसिटी निकलेगी उसका रेसिप्रोकल जो है इज इक्वल टू सम किसका, सबकी कैपेसिटी के रेसिप्रोकल के सम के बराबर। इसकी कैपेसिटी कितनी है सी वन, तो उसका reciprocal one by C one plus one by C two plus one by C three. तो इस तरह से आप इसकी टोटल कैपेसिटी को निकालते हैं। तो हम यहाँ पे एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं कि मान लीजिए आपके पास दो कैपेसिटर हैं, ये एक कैपेसिटर ये है और एक कैपेसिटर ये है। तो मैंने अगर ऐसा लिखा है तो इसको हम बोलते हैं सीरीज में। तो मान लेते हैं कि ये जो पहला कैपेसिटर जो था ये C1 है, दूसरा कैपेसिटर C2 है। C1 जो है इसकी कैपेसिटी है तीन माइक्रोफैराड और जो C2 है इसकी कैपेसिटी है मान लीजिए सिक्स माइक्रोफैराड। तो जब इनको सीरीज में जोड़ा गया तो इनकी टोटल कैपेसिटी कितनी हुई? तो हम इनको ऐड नहीं करेंगे, सिक्स और थ्री नाइन नहीं करेंगे, क्योंकि हमें पता है टोटल कैपेसिटी कैसे निकालते हैं। तो टोटल कैपेसिटी आप लिखेंगे one by C is equal to one by C one plus one by C two, यानी one by C is equal to one by C one. C one कितनी है? तीन, तो आप लिखेंगे तीन। One by C two, C two कितना? छह, तो छह लिखेंगे। फिर लिखेंगे one by C is equal to तीन और छह का आप एलसीएम लेंगे, कितना आएगा? छह। थ्री टू ज़ा सिक्स, टू वन ज़ा टू, सिक्स वन ज़ा six, one into one one, one by C is equal to two plus three upon six. इसको काट दीजिए, ये आ गया आपके पास वन बाई टू। अब ये था one by C is equal to one by two, तो उल्टा कर दीजिए तो क्या आएगा? सी बटा वन, वन लिखने की जरूरत नहीं है, ये दो बटा एक, नीचे एक लिखने की जरूरत नहीं है, तो वन वन के बराबर सी टू के बराबर, तो आपने लिखा सी इक्वल टू टू। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास दो कैपेसिटर थे, एक तीन माइक्रोफैराड का, एक छह माइक्रोफैराड का, लेकिन जब उनको सीरीज में जोड़ा तो उनकी टोटल कैपेसिटी कितनी होगी? दो माइक्रोफैराड। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि जब भी कभी हमें कम कैपेसिटेंस की जरूरत पड़े, और हमारे पास ये कैपेसिटर था ये तीन माइक्रोफैराड का और छह माइक्रोफैराड का, पर मुझे इनसे कम कैपेसिटी की जरूरत के कैपेसिटर चाहिए थे, तो मैं इनको सीरीज में लगाऊंगा। सीरीज में लगाऊंगा तो इन दोनों की कैपेसिटी मिलके कम हो जाएगी, टू माइक्रोफैराड हो जाएगी।
दूसरा तरीका है capacitors को जोड़ने का, जिनको बोलते हैं capacitors in parallel. मान लीजिए हमारे पास फिर से तीन कैपेसिटर हैं, capacitors एक ये, दूसरा ये और तीसरा ये। पहले वाले वाले कैपेसिटर की कैपेसिटेंस है C1, दूसरे वाले की कैपेसिटेंस है C2, तीसरे वाले की कैपेसिटी है C3। अब पैरेलल में कैसे जोड़ते हैं कि हर एक कैपेसिटर की एक एक प्लेट जो है वो डायरेक्ट जुड़ेगी बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से, और दूसरी दूसरी प्लेट जो तीनों की वो डायरेक्ट किसके साथ जुड़ेगी, negative terminal of the battery से। सीरीज में तो यह था कि एक ही प्लेट के साथ जुड़ रही थी और उसके बाद आगे कैपेसिटर जोड़े हुए थे। यहां पे आप नोट करेंगे कि तीनों कैपेसिटर जो हैं वो डायरेक्ट जुड़े हुए हैं। ये पहले वाला कैपेसिटर डायरेक्ट वोल्ट बैटरी के साथ जुड़ा हुआ है, दूसरा कैपेसिटर भी डायरेक्ट जुड़ा हुआ है, तीसरा कैपेसिटर भी डायरेक्ट जुड़ा हुआ है। अब क्या होगा कि जब इनको बैटरी से डायरेक्ट जोड़ दिया तो सब अपनी अपनी कैपेसिटी के हिसाब से यहां से चार्ज ले लेंगे। अब यहां से वोल्टेज बैटरी जो है यहां से चार्ज सप्लाई कर रही है, तो मान लीजिए इसने चार्ज कितना सप्लाई किया क्यू। जब ये चार्ज यहां पे पहुंचा तो उसको तीन रास्ते मिले, वन टू एंड थ्री। तो जितनी इसकी कैपेसिटी है उसने अपना चार्ज खींच लिया अपनी तरफ, जितनी इसके पास कैपेसिटी है उतना चार्ज इसने स्टोर कर लिया, इसने अपनी कैपेसिटी के हिसाब से इतना चार्ज स्टोर कर लिया। तो मान लेते हैं कि इसने पहले वाले कैपेसिटर ने चार्ज स्टोर किया Q1, दूसरे कैपेसिटर ने चार्ज स्टोर किया Q2, तीसरे कैपेसिटर ने चार्ज स्टोर किया Q3। तो इसमें आप एक चीज नोट करेंगे कि यहां पे ये जो बैटरी है ये डायरेक्ट जुड़ी है पहले वाले कैपेसिटर के साथ, तो पहले वाले कैपेसिटर की दोनों प्लेट के बीच में कितना वोल्टेज होगा, जितना ये है V। क्यों? क्योंकि ये डायरेक्ट जुड़ा हुआ है इसके साथ। तो जितना इन दोनों सेल के दोनों सिरों में जितना पोटेंशियल है उतना पोटेंशियल यहां पैदा हो जाएगा, तो यहां पोटेंशियल होगा V। अब ये भी डायरेक्ट जुड़ा हुआ है तो इस कैपेसिटर में वोल्टेज V होगी। ये तीसरा कैपेसिटर भी डायरेक्ट जुड़ा हुआ है तो इसकी वोल्टेज भी V होगी। तो इस पैरेलल कॉम्बिनेशन में कैपेसिटर जो है तीनों, इन तीनों का पोटेंशियल सेम होगा जितना बैटरी का पोटेंशियल सेम होगा। पहले वाले में जब सीरीज में जोड़ा था पोटेंशियल सबका अलग अलग था, यहां पोटेंशियल सेम होगा, लेकिन यहां पे चार्ज अलग अलग होगा, अपनी अपनी कैपेसिटी के हिसाब से चार्ज को स्टोर करेंगे। तो टोटल चार्ज अगर आपने Q सप्लाई किया है, टोटल चार्ज अगर Q सप्लाई किया है तो ये Q किसके बराबर होगा, Q1 plus Q2 plus Q3, क्योंकि यहां से Q आया, थोड़ा सा इधर चला गया, थोड़ा इधर, थोड़ा इधर, टोटल इन जम, तीनों का जमा इसके बराबर होना चाहिए, यानी Q is equal to Q1 plus Q2 plus Q3। अब हमें एक फार्मूला तो याद ही है और वो है Q is equal to CV। आपने पढ़ा है Q is equal to CV।
यहां से आप Q1 की वैल्यू निकालेंगे। Q1 कितना आएगा, Q equal to C V है, तो Q1 कितना आएगा, Q1 आएगा C1, और वोल्टेज तो सेम है V, तो आप लिखेंगे C1V। Q2 कितना आएगा, तो आप लिखेंगे Q2 is equal to C2V। Q3 कितना आएगा, तो आप लिखेंगे Q3 equal to C3V, क्योंकि V तो सब में सेम है, वोल्टेज इधर भी सेम है, इधर भी सेम है, इधर भी सेम है। तो Q1 आ गया C1V, Q2 आ गया C2V, Q3 आ गया C3V। ये सारी वैल्यूज ली और पहली वाली इस इक्वेशन में नंबर वन में भर दी। तो आपके पास क्या आ जाएगा, Q is equal to Q1 की जगह लिखेंगे C1V, फिर C2V plus C3V, और ये Q किसके बराबर है, CV, तो यहां पे Q की जगह लिखेंगे CV। ये, ये जो हम लिखा है Q equal to C V, तो हम ये मानते हैं कि मान लीजिए कि तीनों कैपेसिटर की कुल कैपेसिटी जो है वो C है और वोल्टेज कितनी अप्लाई की है V, और चार्ज टोटल कितना गया Q, तो फार्मूला बनेगा Q is equal to C V। तो जहां Q है वहां पे आप CV लिख दीजिए। अब यहां से कॉमन क्या निकले देखिए V V V, तो यहां से कॉमन V निकाला तो अंदर क्या बचा C1 plus C2 plus C3, ये कॉमन निकाल लिया, V बाहर, V से V cancel हो गया, तो टोटल कैपेसिटी आपकी आगे C1 plus C2 plus C3। अब इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आपके पास, फिर से यहां देखें, आपके पास कैपेसिटर है, एक कैपेसिटर ये है, एक कैपेसिटर आपका ये है, और इन दोनों को मैंने ऐसे जोड़ दिया पैरेलल में। इसकी कैपेसिटी जो थी वो थी तीन माइक्रोफैराड, इसकी थी छह माइक्रोफैराड, तो टोटल कैपेसिटी कितनी होगी? तो इस केस में आप लिखेंगे total capacity is equal to इसकी C1 इसकी C2, तो आप लिखेंगे C1 plus C two, यानी C is equal to तीन प्लस छह यानी कि नौ माइक्रोफैराड। इसमें ऐसे ऐड करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि जब आपके पास पैरेलल में कैपेसिटर होता है तो उनकी कैपेसिटी सीधे ऐड कर देते हैं। अगर इसकी तीन है, इसकी चार है, इसकी पांच है, तो तीनों का ऐड कर दो, तीन जमा चार जमा पांच, टोटल आ जाएगी कैपेसिटी। तीन जमा चार सात जमा पांच बारह माइक्रोफैराड। तो जब ऐसे पैरेलल में होते हैं तो सीधा ऐड कर देते हैं, तीन और छह नौ आ जाता है। लेकिन जब सीरीज में होते हैं तो हम लिखते हैं एक बटा सी वन, एक बटा सी टू, एक बटा सी थ्री, तब रेसिप्रोकल का एडिशन किया जाता है। तो इससे एक चीज क्लियर होगी कि अब यहाँ पे हमारे पास एक कैपेसिटर था तीन माइक्रोफैराड का, एक था छह माइक्रोफैराड का, पर मुझे प्रैक्टिकल में क्या चाहिए था, मुझे इनसे ज्यादा कैपेसिटी का कैपेसिटर चाहिए था, वो मेरे पास मौजूद नहीं था, इसलिए मैंने क्या किया, दोनों को कैसे जोड़ा, मैंने पैरेलल में जोड़ा, तो तीन और छह जुड़ के क्या बन गए, नौ बन गए। तो मुझे इन दोनों की कैपेसिटी बढ़ गई, नौ माइक्रोफैराड हो गई। जब आपने इनको सीरीज में जोड़ा था तब क्या हुआ था, तो हमने इनको सीरीज में जोड़ा तो एक की तीन थी, एक की छह थी, पर जब दोनों को सीरीज में जोड़ा तो टोटल कैपेसिटी कम होगी, वो बन गई थी टू माइक्रोफैराड। तो ये है हमारे पास सीरीज और पैरेलल में capacitors को क्यों जोड़ते हैं और उनकी कैपेसिटी किस तरह से निकालते हैं।